एक सामान्य परिवार से आने वाला छात्र कृष्णकांत, जिसने सेंटजुद स्कूल से 12वीं पास कर BKG कोचिंग क्लास में अपनी शिक्षा ग्रहण की थी, उसका चयन जेईई ऐडवांस 2019 में हुआ। कृष्णकांत ने जेईई ऐडवांस में एक सौ सत्तानवे रैंक हासिल कर अपने परिवार और BKG कोचिंग संस्थान का नाम गौरवान्वित किया है।
नमस्कार, SW 24 news channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। और उस, आज हम बात करेंगे एक ऐसे प्रतिभावान छात्र की जो khargone में रहकर ही khargone के ही शिक्षण संस्थान से पढ़ाई करने के बाद साथ में ही इस khargone के ही कोचिंग क्लास में पढ़ाई कर आज जेईई ऐडवांस 2019 में एक सौ सत्तानवे रैंक लेके आया है। प्रतिभावान छात्र है, लेकिन पारिवारिक स्थिति की बात कर रहे हो, जो सपोर्ट मिला मैंने कोचिंग क्लासेस के और स्कूल के द्वारा, उसी को लेकर हम बात, बातचीत करेंगे कृष्णकांत रावत से और जानते हैं कि आखिर इस, इस रैंक को पाने के लिए किस तरह की मेहनत की है। कृष्णकांत, कृष्ण, कृष्णकांत जी, पहले तो हम आपसे बात करेंगे कि किस स्कूल में आप पढ़ाई करते हैं और आपको कैसे मा-, मालूम पड़ा कि आप किस संस्थान में जाएंगे तो आपको अच्छी पढ़ाई मिलेगी और कहाँ आपने पढ़ाई की है?
अ, मैं सेंट जूड्स स्कूल में पढ़ाई करता था और BKG जो कि यहाँ की बेस्ट कोचिंग थी, तो मैंने सोचा कि अगर मैं वहाँ पर ज्वाइन करता हूँ तो मैं अपना पूरा बेस्ट दे पाऊँगा। तो उसके ही कारण वहाँ, अ, मैं वहाँ पर एडमिशन के लिए गया। मैंने इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों वहीं पर से की है और इसी कारण मैं यह निकाल पाया हूँ।
हम बात करें BKG क्लासेस की, तो आप वहाँ जब गए होंगे काफ़ी कुछ जानकारी अन्य संस्थाओं की जुटाई होगी। माता पिता की इच्छा रहती किसी बड़े शहर के किसी बड़े संस्थान में भेजे, लेकिन आपने BKG को चुना, क्या वजह रही इसके पीछे?
इसके पीछे खास वजह तो यह थी कि जो वहाँ पर इंदौर में जाने, इंदौर कोटा में जाने के जो खर्चे रहते हैं वहाँ पर, वो करीब 4 से 6 लाख रुपए पहुँच जाते हैं इन 2 सालों में। पर अगर हम यहाँ पर khargone में रहें तो ये सिर्फ 70,000 सालाना रहते हैं। तो ये एक बहुत ही अच्छी बात होती है कि हम यहाँ khargone में रहकर ही मतलब कि अपने परिवार के साथ में रहकर इतनी अच्छी कोचिंग से पढ़ें और साथ में हमारा मतलब जो, अ, मेन वो रहता है लक्ष्य, वो भी हम पालें।
अमूमन देखें तो हम बच्चे बड़े शहरों में जाना चाहते हैं, लेकिन आपने एक नई मिसाल कायम की, khargone में रह के khargone के जो कोचिंग क्लासेस में पढ़ाई की और इतनी अच्छी रैंक पाई। कौन ऐसे सर रहे BKG क्लासेस के जिन्होंने आपको मार्गदर्शन दिया और आज इस स्तर पर आप आए?
अ, BKG में जो हमारे सर है, हरिओम सर, सचिन सर और साथ में आनंद सर, ये तीनों ही बहुत अच्छे, अ, स-, अ, गाइडेंस देने में रहे हैं। अ, ये लोग, ये जो हमारे टीचर्स हैं, यह भी बड़ी-बड़ी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स निकालते रहते हैं, जिससे हमें बहुत ज़्यादा इंस्पिरेशन मिलती है। हमारे सचिन सर नेट क्वालिफाइड है, साथ में जो बायो के जो, अ, सर हैं वो भी नेट क्वालिफाइड है। तो ये जब इतनी बड़ी-बड़ी एग्ज़ाम्स निकालते हैं तो इन्हें, इन्हें देखकर हमें भी बहुत ज़्यादा मतलब इंस्पिरेशन मिलती है और जब हम इनसे गाइडलाइंस लेते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है उनकी अच्छी-अच्छी बातें सुनकर।
अपने जूनियर्स हैं जो साथ में आपके साथ पढ़ रहे हैं बच्चे, आज इतने अच्छे रैंक आप देखिए, उनको भी कहीं ना कहीं संदेश मिलेगा आपके इस स्तर पर, क्या कहना चाहेंगे उसे, कितने घंटे की पढ़ाई करना चाहिए और पढ़ाई का स्तर किस लेवल तक होना चाहिए?
पढ़ाई हमें इस हिसाब से करनी चाहिए कि मतलब हम जो फोकस करें वो एनसीईआरटी लेवल पर हो। हमें बड़े-बड़े क्वेश्चनों पे नहीं जाना चाहिए कि मतलब हम बहुत सारे क्वेश्चंस कर रहे हैं, हमें मतलब एनसीईआरटी से ही सब जगह पेपर बनते हैं, तो एनसीईआरटी को मेन फोकस मानते हुए और एनसीईआरटी पर ज़्यादा ध्यान देते हुए हमें थोड़ा उसे अच्छे से पढ़ना चाहिए। हम बड़े-बड़े क्वेश्चनों को करते हैं और ये हमारी मेन बुक को भूल जाते हैं बस। तो हम अगर इस पर ध्यान दें तो हम ज़रूर हमारी सफलता को पा सकेंगे।
हम परिवार की बात करें आपके, तो परिवार में कौन कौन है और क्या स्थिति है आपके परिवार की?
आ, मेरे पिताजी एक प्राइमरी टीचर है और मेरी माताजी एक हाउसवाइफ है, लेकिन कुछ कंडीशंस की वजह से वो बीमार रहते हैं। वो पैरालिसिस के पैरालिसिस हो गया था उन्हें, तो वो अभी बेड रेस्ट करते हैं।
कहीं ना कहीं पढ़ाई आपकी प्रभावित होती होगी, घर के काम भी देखना पड़ते होंगे, लेकिन उसके बाद BKG से आपको सपोर्ट मिला, क्या कुछ खास नजर आया आपको BKG क्लासेस में?
BKG क्लासेस में मुझे बस यह बात अच्छी लगी कि मतलब कि यहाँ पर हमेशा हमारे डाउट सॉल्व किए जाते थे, हमेशा कि मतलब सारे के सारी बातें बताई जाती है कि हमें अभी एग्ज़ाम आ रही है, हमें किस तरीके से करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। अब BKG में सुबह में बैचेस भी शुरू हो चुकी है कि हम आईआईटी के लिए अच्छे से पढ़ सकें, यहीं के यहीं रहकर हमें अच्छा माहौल दिया जा रहा है। ये बात BKG की बहुत अच्छी लगती है।
क्या लक्ष्य रहेगा आपका, क्या बनना चाहते हैं आप?
आ, मैं ज़िंदगी में आ, मतलब कि बीटेक कंप्लीट कर कर यूपीएससी निकाल कर देश के लिए कुछ करना चाहता हूँ, क्योंकि मेरा यह मानना है कि हमारी जो मेन सेवा होती है, हम आईआईटी में रहते हैं तो हम आईआईटी में रहकर अपना खुद का विकास नहीं, बाकी जो समाज का विकास है वो करने की कोशिश करें, आईआईटी में रहकर कुछ नया खोजने की कोशिश करें।
देख सकते हैं कि कृष्णकांत रावत भले ही उम्र कम हो लेकिन सोच बड़ी है, और ये सोच के पीछे जो मूल वजह है वो कहीं ना कहीं कोचिंग क्लासेस और जो स्कूल होती है वहाँ के जो मार्गदर्शन होते हैं उसी के बाद इस तरह की सोच आती है। और हम देखें छोटी जगह पर रहकर एक बड़ी जो एक सौ सत्तानवे रैंक पाई है वो कहीं ना कहीं जो उनके मार्गदर्शक गुरु रहे उन्हीं की देन है। लेकिन बच्चे का भी उसमें पढ़ाई में जो डीपली पढ़ाई की जाती है, हम बात कर रहे हैं खुद कृष्णकांत रावत बता रहे हैं कि एनसीईआरटी पर ज़्यादा फोकस करें तो कहने के ऊंचे मुकाम को पाया जा सकता है। इस ऊंचे मुकाम को पाने पर हम बात करें तो आप अपने इस मुकाम के लिए श्रेय किसे देना चाहेंगे? कौन ऐसे आपके लिए मार्गदर्शक रहे या किसने आपके लिए मेहनत की जिसके चलते आप इस मुकाम पे आए?
मैं अपना श्रेय अपने कोचिंग संस्था के होते हुए भी अपने पिता को भी देना चाहूँगा, क्योंकि उन्होंने हमेशा मतलब हमेशा घर से मुझे सपोर्ट किया। मम्मी की इस हाल मम्मी के बीमारी के बावजूद भी उन्होंने घर के सारे काम संभाले और मुझे कभी नहीं कहा कि मैं घर के कामों में हाथ बटाऊँ या यूँ करूँ। मुझे उन्होंने हमेशा पढ़ाई के लिए प्रेरित किया है, जिसके कारण कि मैं अपना पूरा फोकस हमेशा अपनी बुक्स पर रख सकूँ। और साथ ही कोचिंग की बात करें तो कोचिंग में हमेशा मुझे एक मॉरल सपोर्ट और एक साथ में अच्छी गाइडलाइंस वाला सपोर्ट दिया गया है, जिसके कारण कि मतलब मुझे कभी ऐसा नहीं लगा कि मतलब कि मैं एक अच्छी जगह पर नहीं हूँ। और मैं आखिरी में यह कहना चाहूँगा कि जो दूसरे बच्चे होते हैं जिनका रिज़ल्ट अच्छा नहीं आता है और रिज़ल्ट अच्छा ना आने पर वो थोड़े गलत कदम उठा लेते हैं, तो उनसे मेरा यह कहना है, यह मतलब मेरी खुद की सोच है कि वो ऐसा बिल्कुल ना करें, क्योंकि ज़िंदगी में और भी मौके मिलते हैं और एक कोई सी छोटी सी एग्ज़ाम से आप मतलब इतना बड़ा कदम नहीं उठा सकते, ये बहुत ही गलत हो जाता है।
BKG के लिए आज बड़ा ही गर्व का विषय है। आज हमारी संस्था के छात्र कृष्णकांत रावत ने आईआईटी जेईई ऐडवांस में 197 renk हासिल की है। जेईई ऐडवांस में यह रैंक उसको बेस्ट आईआईटी कॉलेज में प्रवेश लेने के लिए हेल्प करेगी। बेसिकली पूरे ऑल ओवर इंडिया साढ़े आठ सौ सीट होती है जेईई ऐडवांस के थ्रू आईआईटीज़ में एडमिशन के लिए और उसकी 197 renk है, तो it's a great achievement by him. और उसने कोई बड़ी एक्स्ट्राऑर्डिनरी प्रिपरेशंस नहीं करी थी, मूलतः एनसीईआरटी और ट्वेल्थ के फोकस को ध्यान किया, ट्वेल्थ के कोर्स को ध्यान दिया और उसके कारण उसके आज ये सिलेक्शन मिला है। मैं सभी बच्चों को कहूँगा कि कोर्स जो है जेईई ऐडवांस का या नीट का, वो ट्वेल्थ बेस ही रहता है, इलेवेंथ बेस ही रहता है। इलेवेंथ ट्वेल्थ पे ज़्यादा फोकस करे और उसमें से कुछ समय आईआईटी जेईई के क्वेश्चंस पे निकाल ले केवल, तो definitely they will get best rank in that exams.